जब बात करूंगा आपसे E C N R passport and E C R passport के बारे में, तो आप जब रिक्वायरमेंट देखते हो उसमें लिखा हो रहता है only for E C N R candidate या फिर only for E C R passport. इन दोनों में क्या अंतर होता है मैं आपको सटीक तरीके से बताता हूँ। ई सी एन आर का मतलब हुआ immigration check not requirement, E C R का मतलब हुआ इमिग्रेशन चेक रिक्वायरमेंट। अब हम बात करते हैं ई सी एन आर और ई सी आर, ये डिफरेंट क्या है इसमें, मैं आपको थोड़ा इसका डिटेल जानकारी दे दूँ। अगर आप टेंथ पास, पास आउट करते हो, यानी कि आपने अगर जिस टाइम पासपोर्ट बनाया होता है, आप अगर अप्लाई करते हो W W dot passport government Seva dot com पर जाकर आप अप्लाई करते हो, उस समय जब आप अप्लाई कर, जब आपका पासपोर्ट वेरिफिकेशन में जाता है, जब आप पासपोर्ट के लिए फिंगर वगैरह देते हो, उस टाइम आप अपने आप क्या करते हो, टेंथ का जो एक डॉक्यूमेंट्स होता है, दसवीं कक्षा की या दसवीं क्लास की जो हमारे पास डॉक्यूमेंट्स होते हैं या ट्वेल्थ का, हम उसको सबमिट करते हैं वहाँ पे, तो वो पासपोर्ट हमारा जो बन जाता है E C N R, immigration check requirement not requirement. हम भैया पढ़े लिखे, हमें इमिग्रेशन की ज़रूरत नहीं है, हम ऐसे ही देश विदेश जा सकते हैं। जो लोग दसवीं कक्षा नहीं, दसवीं क्लास नहीं पास आउट होते, वो फिर क्या करते हैं, नौवीं तक ही पढ़े लिखे होते हैं, PAN card, Aadhaar card, voter ID card वगैरह जो डॉक्यूमेंट्स उनके पास होता है वो दे के अपना पासपोर्ट बनाते हैं। उनका जो पासपोर्ट बनता है ई सी आर बनता है, यानी इमिग्रेशन चेक रिक्वायरमेंट। अगर वो कहीं भी अगर विदेश ट्रैवल करेंगे, किसी भी एजेंसी से अगर ट्रैवल करते हो, यानी कि किसी भी एजेंसी से वो अप्लाई करते हैं किसी गल्फ़ कंट्रीज़ या यूरोप कंट्रीज़ के लिए, उनको क्या करना होगा, इमिग्रेशन, सबसे पहले उनका इमिग्रेशन होगा। इमिग्रेशन के लिए वो एजेंसी उनका पासपोर्ट लेगा, उसके बाद वो इमिग्रेशन होगा, उसके बाद उनका फ़्लाइट वीज़ा टिकट मिलेगा। ठीक सर। अगर वो E C N R candidate, अगर आपको सोच रहे हो वो पासपोर्ट ई सी एन आर मेरा कैसे बना, तो वो आप गल्फ़ कंट्रीज़ में अप्रोक्स कम से कम चार सौ से पाँच सौ दिन, यानी मान लो ना अगर आप दो साल रह जाते हो गल्फ़ कंट्रीज़ में, तो आपका पासपोर्ट ई सी एन आर हो सकता है। आप बनवा सकते हो, फिर से अप्लाई करके उसको री इंटर पे जाके आप पासपोर्ट अपना ई सी एन आर करवा सकते हो। ये जो तरीका है, ये सटीक तरीका आप इससे करवा सकते हो। अब हम बात करते हैं बेनिफिट किस में है, तो मैं आपको बता दूं, जो इनका पासपोर्ट ई सी आर होता है, ई सी आर वालों का, उनका एक तो गवर्नमेंट के थ्रू जब इमिग्रेशन होता है तो उनको एक इंश्योरेंस मिलता है, क्लेम इंश्योरेंस भी मिलता है, जो ई सी एन आर वाले को नहीं मिलता है। यानी हम लोग को ई सी एन आर पासपोर्ट है मेरा, तो हम लोग को नहीं मिलेगा। जिनका पासपोर्ट ई सी आर होता है उनको तो हंड्रेड परसेंट एक क्लेम मिल जाता है, क्योंकि वो गवर्नमेंट को बोलते हैं सीधा, वो हाथ जोड़ खड़े होते हैं, हम पढ़े लिखे नहीं हैं, हमें कुछ जानकारी नहीं है, इसलिए मेरा पासपोर्ट ई सी आर है। और ई सी एन आर वाले क्या है कि हम भैया पढ़े लिखे हैं, सब कुछ अच्छा है हमारे साथ, हमारा इमिग्रेशन की कोई ज़रूरत नहीं, हम सीधा पासपोर्ट उठाएंगे, सीधा अपना वीज़ा लेंगे, सीधा मेरी फ़्लाइट होगी। तो ये जो चीज़ है ई सी आर और ई सी एन आर को, इस चीज़ को आप मेंशन कर लेना। जब भी, भी रिक्वायरमेंट आप देखते हो, जब भी मैं रिक्वायरमेंट अपडेट करता रहता हूँ तो उसमें बताता हूँ आपको कि ई सी एन आर वाले पासपोर्ट जाएँ या ई सी आर वाले जाएँ या फिर दोनों जाएँ, मैं आपको बताता हूँ। तो बहुत सारे लोग को कन्फ्यूज़न था, बहुत कमेंट्स आ रहे थे, तो सोचा क्यों ना मैं आपको वीडियो में डिटेल्स बता दूँ कि E C R passport and E C N R passport. ये जानकारी है, अगर आपके पास पासपोर्ट, आप अपना स्क्रीन पर देख सकते हो, पासपोर्ट के पीछे देख लो ई सी एन आर लिखा हुआ है, जो कि इमिग्रेशन चेक रिक्वायरमेंट है।
और ECNR भी आप चेक कर सकते हो, आप अपने पासपोर्ट के पीछे देखोगे पीछे साइड में जहाँ पर आपका एड्रेस वगैरह होता है देख सकते हो, वहाँ पर आपका लिखा है कुछ नहीं लिखा हो रहा है, सीधा वो पन्ना साफ रहेगा। तो वो चीज़ एक सटीक चीज़ है और अच्छी चीज़ है, आप अप्लाई कर सकते हैं और बना सकते हैं। जब पासपोर्ट अगर न्यू बना रहे हो पासपोर्ट, अगर आप पढ़े लिखे हो तो ECNR बन, बना सकते हो, और आप नहीं पढ़े लिखे हो तो ECNR बना सकते हो। ECNR में जो डॉक्यूमेंट चाहिए होता है मैं आपको बता दूँ, voter ID card, Aadhaar card, PAN card आपके पास सही होता है। तो और साथ ही साथ जो भाई जानना चाहते हो गल्फ़ एंड यूरोप कंट्रीज़, उनके लिए बेस्ट है कि आप आ, जा सकते हो, कोई दिक्कत परेशानी ECNR passport and ECR passport जो कि अच्छी चीज़ है, आप अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न था कि भाई पासपोर्ट तो ECNR है या ECR है, मैं इसमें क्या करूँ ना करूँ। तो आपकी मैं कन्फ्यूज़न को मैं दूर कर दे रहा हूँ। आप कोई सा भी आपका पासपोर्ट हो आप अप्लाई कर सकते हैं गल्फ़ कंट्रीज़ के लिए। कोई कोई कंपनी ऐसी होती है जो रिक्वायरमेंट करती है ओनली फॉर ECR passport, या कोई कोई कंपनी ऐसी सिर्फ अप्लाई करती है ECNR passport. तो ये जो तरीका है वो कंपनी वर्क के ऊपर डिपेंड होता है कि किसमें किन का खर्चा ज़्यादा आ रहा है, किसमें खर्चा कम है। वो अपने खर्चे के हिसाब से पासपोर्ट के लिए डॉक्यूमेंट सबमिट करवाती हैं, ठीक। तो ये चीज़ ये चीज़ जानकारी जो है आपको कैसे लगी प्लीज़ कमेंट से बताएं। अगर आपका पासपोर्ट ECNR है तो सही है, ECR भी है फिर भी अच्छा है, तो आप टेंशन ना लें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपको मैं बता दूँ Europe job and gulf job से इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ। साथ ही साथ आपको मैं कंपनी का बारे में बताता हूँ, गल्फ़ में रिक्वायरमेंट के बारे में बताता हूँ, एजुकेशनल सिस्टम से बताता हूँ कि आप किस कोर्स करें, कौन सा कोर्स करें, किस तरीके से आप जा सकते हैं। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है मैं आपसे शेयर करता रहता हूँ। आप अगर इस चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जब भी मैं वीडियो अपडेट करूँ सबसे पहले आप तक मिले। आई होप आपने आपको जो मैं बात बताऊँ ECNR passport and ECR passport आपको समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन मुझसे आए, मुझसे पूछें, मैं आपका जवाब देने के लिए तैयार रहता हूँ। तो thank you so much everyone, मिलता हूँ।